नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और आपने भी टैट, सी टैट या फिर एस टैट और या फिर बीएड या फिर आपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी वैकेंसी, जो कि अच्छी संख्या में ये वैकेंसी रिलीज हुई है, नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। कब से आपको आवेदन करना है और क्या इसकी अंतिम तिथि है, योग्यता क्या है, एज लिमिट क्या है, कौन-कौन से अभ्यर्थी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं एवं बहुत ही अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। गोल्डन, जी हाँ साथियों, सुनहरा अवसर है यदि आप शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो। पूरी जानकारी विस्तार से देंगे। उससे पहले यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जी हाँ साथियों, बता दूं आपको, आप देख सकते हैं इसमें वैकेंसी पोजीशन ये है जिसमें कि जो आपके सब्जेक्ट्स के नाम है, यानी कि जिन सब्जेक्ट्स पर वैकेंसी निकली हुई है उन्हें भी हम इसमें क्लेरिफाई करेंगे। वीडियो लॉन्ग ना हो इसीलिए हम मेन मेन टॉपिक्स को इस वीडियो में कवर करेंगे और पूरी जानकारी आपको विस्तार से देंगे। बता दें आपको साथियों, ये सब्जेक्ट्स नाम है जो कि बोटनी है, केमिस्ट्री है, कॉमर्स है, इकोनॉमिक्स है, एजुकेशन है, इंग्लिश है, जियोग्राफी है, जियोलॉजी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, होम साइंस है, आईआरपीएम है और यहाँ तक कि इसमें देख सकते हैं आप लॉजिक है, मैथमेटिक्स है, उड़िया है, फिजिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, साइकोलॉजी है, संस्कृत है, सोशलॉजी है, तेलुगु है, उर्दू है, जूलॉजी है। इन पोस्ट पर यह वैकेंसी निकली है। वैसे बता दूं आपको पीजीटी लेवल पर यह वैकेंसी है, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर, और वैकेंसी संख्या भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी वैकेंसी संख्या है जो कि एक हज़ार इकसठ यानी कि 1061 पोस्ट इनमें शामिल है। यदि हम सब्जेक्ट वाइज बात करें तो किस किस में कौन कौन सी वैकेंसी है, कितने नंबर पर है, वो भी आपको बता दें। नंबर ऑफ वैकेंसीज आप देख सकते हैं और नंबर और नेम ऑफ पोस्ट सब्जेक्ट्स भी ये है जो कि बॉटनी में उनतीस है, केमिस्ट्री में पैंतीस है, कॉमर्स में इक्कीस है, इकोनॉमिक्स में इकतालीस है, एजुकेशन में पचास है, इंग्लिश में एक सौ अड़तालीस है, जियोग्राफी में पाँच है, जियोलॉजी में दो है, हिंदी में एक है, हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा पद देख सकते हैं आप एक सौ छियालीस है, होम साइंस में सात पोस्ट है। और बात करें आईआरपीएम की तो इसमें दो पोस्ट है, लॉजिक में अड़तीस है, मैथमेटिक्स में उनतालीस वैकेंसी है, उड़िया लैंग्वेज में एक सौ तीस है, फिजिक्स में पैंतीस है, पॉलिटिकल साइंस में एक सौ चवालीस है, साइकोलॉजी में सात है, संस्कृत में अड़तीस है, सोशलॉजी में पंद्रह पोस्ट है, तेलुगु में दो है, उर्दू में एक है और जूलॉजी में पच्चीस है। कुल मिलाकर के एक हज़ार इकसठ पोस्ट इस वैकेंसी में दी हुई है।
अब बात करते हैं ये वैकेंसी कहाँ से निकली है, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो साथियों बता दूं आपको 9 पेजेस की ये नोटिफिकेशन है, एडवर्टीजमेंट है, जो कि आप देख सकते हैं। Staff selection board यानी कि एसएसबी से ये वैकेंसी है, higher education department government of Odisha से वैकेंसी निकली है, भुवनेश्वर से। इसकी मेल आईडी ये है और वेबसाइट ये है। वेबसाइट को आप डाउनलोड कर लीजिए, नोट डाउन कीजिए W W W dot S S B Odisha dot A C dot in. Advertisement number इतना है फाइव स्लैश दो हज़ार चौबीस, डेट जो कि जारी हुई है नोटिफिकेशन 7 मार्च 2024 को जारी हुई है और इसमें क्लियरली मेंशन किया गया है साथियों, देख सकते हैं आप, for recruitment for to the posts of post graduate teachers यानी कि PGT in non government aided higher secondary school, जो कि इसमें 488 category of Odisha under the administrative control of school and mass education department से वैकेंसी रिलीज हुई है, जिसमें कि इसमें लिखा हुआ है online application are invited from prospective candidates for recruitment of एक हज़ार इकसठ वन थाउजेंड सिक्सटी वन पोस्ट है, जो कि नंबर ऑफ पोस्ट है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स है। पेमेंट्स जो कि स्केल ऑफ पे इसमें दिया हुआ है चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से एक लाख बयालीस बयालीस हज़ार रुपये एज पर मैट्रिक्स लेवल दस cell one under O R S P rules 2017 के अकॉर्डिंग आपको मिलेंगी। जी हाँ साथियों, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये है जो कि मैं बता चुका बता चुका हूँ W W W dot S S B Odisha dot A C dot in. इस और इसकी अंतिम इसकी इनकी जो डेट्स है उनकी बात करें तो इम्पोर्टेंस डेट की, तो opening date of time of online application की शुरू हो चुकी है 18 मार्च 2024 दोपहर 1 बजे से ये फॉर्म शुरू हो चुके हैं एप्लीकेशन। इनकी अंतिम तिथि आप देख सकते हैं जो कि closing date and time of payment की भी जो एग्जामिनेशन फीस है उसकी भी 18/4/2024 यानी कि 18 अप्रैल दोपहर को ग्यारह बजकर पैंतालीस, यहाँ तक कि नहीं रात में रात में ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर ये बंद हो जाएगी। जी हाँ साथियों, अब बात करते हैं आगे इसमें आ, आपको अप्लाई कैसे करना है। तो आपको देख सकते हैं एसएसबी जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो वहां पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी, वैकेंसी सेक्शन में, रिक्रूटमेंट सेक्शन में, वहां पर आपको फॉर्म भी मिल जाएगा। वहीं से आपको डायरेक्ट डाउन मतलब कि फिल करना है यह फॉर्म और पूरी जानकारी भी ये आपको बता दें हम। एज लिमिट्स की यदि बात करें तो एज लिमिट देख सकते हैं जो कि इसमें कैटे मिनिमम एज जो मांगी गई है 21 साल है इसमें, जो कि 1 जनवरी 2024 तक 38 साल होनी चाहिए, यानी कि 38 साल की आपकी एज होनी चाहिए, मैक्सिमम 38 है, 38 से ज़्यादा इसमें एक्सेप्ट नहीं होगी। और इसमें रिलैक्सेबल भी मिलेगा, देख सकते हैं, जो कि 5 इयर्स रिलैक्सेबल है, जो कि belonging to categories S C S T और सोशली इकोनॉमिक एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास जो कि एस सी बी सी है, एक्स सर्विसमैन है और पी डब्ल्यू डी हैंडीकैप्ड है उनके लिए भी है। परमानेंट जो कि चालीस प्रतिशत डिजेबिलिटीज़ है उनके लिए भी इसमें एज में प्रावधान किया गया है, एज में छूट दी जाएगी। अब बात करें साथियों, देख सकते हैं आप इसमें और भी बाकी की जानकारी देख चेक कर लेते हैं एक बार हम। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यदि बात करें उससे पहले देख सकते हैं इस वाले कॉल, इस वाली हेडिंग को देख सकते हैं आप, एज लिमिट के लिए लिखा हुआ है इसमें date of birth entered in the high school certificates या equivalent certificate issued by the concerned board या फिर council will only be accepted, यानी कि जो मान्यता प्राप्त बोर्ड है उसी से आपकी हाई स्कूल सर्टिफिकेट होना चाहिए, अन्यथा आप और उसी के बेसिस पर आपकी डेट ऑफ बर्थ को काउंट किया जाएगा। अब बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो इसमें देख सकते हैं आप a candidate have must master degree in concerned subject from recognise university या फिर integrated six years post graduate master course from regional college of education recognized by NCERT with at least 50% mark in aggregate um, और इट्स इक्विवेलेंट ग्रेड, यानी कि एनसीईआरटी के थ्रू आपके वो जो आपने किसी कॉलेज से किया है या यूनिवर्सिटी से किया है वो मान्यता प्राप्त होना चाहिए या फिर एनसीईआरटी से रजिस्टर्ड होना चाहिए, तब और उसमें आपके पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट के लिए, तो ही आप आवेदन कर सकते हैं। साथ में लिखा हुआ है इसमें दूसरी जो इसमें दी हुई है इसका option, candidate must have acquired BEd आपकी क्वालिफाई होनी चाहिए। और देख सकते हैं टीचर एजुकेशन नेशनल यानी कि एनसीटीई यानी कि नई दिल्ली से बीएड, यानी कि जो एनसीटीई है वो नई दिल्ली में है, वहाँ से रजिस्टर्ड होनी चाहिए और तभी आप बीएड के लिए भी एलिजिबल रहेंगे, यानी कि बीएड आपकी डिग्री यहाँ से होनी चाहिए। साथ में तीसरी के लिए देख सकते हैं जो कि सब्जेक्ट के लिए दिया हुआ है, BEd qualification is not mandatory eligible eligibility criteria for the post of PGT in commerce, education, geology, home science, logic and philosophy, psychology, sociology, IRPM, Telugu and Urdu subjects. इनके लिए बीएड जो कि ज़रूरी नहीं है, नॉट मैंडेटरी दी हुई है, इसमें अनिवार्य नहीं है। अब बात करें आगे की तो बीएड इसमें क्वालिफिकेशन इज मैंडेटरी दी है, जिसमें बीएड मैंडेटरी है, ज़रूरी है, वो है ये वाले सब्जेक्ट्स जिसमें कि बॉटनी है, केमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, जियोग्राफी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, उड़िया है, फिजिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, संस्कृत है एंड जूलॉजी सब्जेक्ट्स है। इनके लिए बीएड मैंडेटरी है, यानी कि बीएड इसके लिए कंपलसरी है। और बात करें मेथड ऑफ सिलेक्शन की, तो मेथड ऑफ सिलेक्शन आप देख सकते हैं इसमें रिटन टेस्ट आपका डेढ़ सौ मार्क्स का होगा, एक सौ पचास मार्क्स का होगा, साथ में करियर असेसमेंट है जिसमें जो पचास अंकों का होगा और साथ में इसका जो टोटल मार्क्स बनेंगे वो दो सौ मार्क्स बनेंगे। इन्हीं में से आपको शॉर्ट लिस्ट किया किया जाएगा। और साथियों बता दूं आपको 40 प्रतिशत अंकों पर अनरिजर्व कैटेगरी वाले सिलेक्ट सिलेक्ट हो जाएंगे। और वहीं पर यदि बात करें S C, S T, S E B C या पी डब्ल्यू कैटेगरीज के लिए तो वो 30 प्रतिशत पर सिलेक्ट हो जाएंगे। जी हाँ साथियों, देख सकते हैं ये इनका पैराग्राफ है जो अलग से दिया हुआ है। इसमें इन्हीं का एक फॉर्मूला है जो कि आपके नंबर्स और आपके सभी जो भी आपकी मतलब कि जो पोजीशन होगी आ, किस आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा वो सभी इसमें दिया हुआ है, यानी कि स्कोर कोड, स्कोर कार्ड कह सकते हैं इसे, उसके आधार पर है। एन ई भी देख सकते हैं बीएड के लिए इसमें परमानेंट वैकेंसी दी हुई है और ये सभी वैकेंसी जो होने वाली है साथियों ये परमानेंट है, यानी कि ये रेगुलर वैकेंसीज है। सी जी पी ए ग्रेड हो या फिर परसेंटेज है, उनके अलग-अलग आधार पर आपकी आ, मतलब कि मेरिट तैयार की जाएगी। जोन ऑफ एग्जामिनेशन की यदि बात करें तो उड़ीसा के ही, इस उड़ीसा के शहरों में, उड़ीसा की सिटी में आपका ये मतलब कि आने वाला है, देख सकते हैं। The written examination shall be held in Balasore, Berhampur और भवानीपटना, भुवनेश्वर, कटक, जयपुर और ये जो लिखा हुआ Keonjhar, Rourkela and Sambalpur, depending upon the number of candidates from the respective zone. आपको इन्हीं जोन में से आपको एग्जामिनेशन सिटी मिलेगी। एप्लीकेशन फीस की यदि बात करें तो देख सकते हैं non a non refundable and non adjustable fees है जो कि पाँच सौ रुपये है, जो कि साथियों अनरिजर्व और S E B C categories के लिए है। और यदि दो सौ रुपये की बात करें तो दो सौ रुपये आपकी शेड्यूल्ड कास्ट और यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब यानी कि S C, S T, P W D categories के लिए है और चालीस प्रतिशत जो परमानेंट डिजेबिलिटीज़ है उनके लिए दो सौ रुपये फीस रखी गई है। लेकिन ओ बी सी और अनरिजर्व के लिए साथियों इसमें पाँच सौ रुपये फीस रखी गई है। जी हाँ साथियों, देख सकते हैं आप इसमें प्रोसीजर ऑफ एप्लीकेशन का भी इसमें दिया हुआ है, पूरी जानकारी आपको पढ़नी है ध्यान से, तभी आपको आवेदन करना है। अब बात करते हैं कौन से कैटेगरी, कौन कौन से अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। The candidate must be a citizen of India, यानी कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए। The candidate should be able to speak, read and write Odia, यानी कि साथियों क्लियरली इसमें मेंशन किया गया है आपको उड़िया भाषा लिखनी आनी चाहिए, बोलनी आनी चाहिए और यहाँ तक कि पढ़नी आनी चाहिए। जी हाँ साथियों, कुल मिलाकर के बात कर सकते हैं कि उड़ीसा से यदि आपने यहाँ तक कि आपने यदि आपके पास मैट्रिक या सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी में आपने उड़िया लैंग्वेज पढ़ी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं past middle school examination with Odia as a language subject, यानी कि लैंग्वेज सब्जेक्ट्स में आपने उड़िया पढ़ी होनी चाहिए जो कि मिडिल क्लास में है। और पास्ट मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ सर्टिफिकेट में आपने उड़ीसा सब्जेक्ट, उड़ी मतलब उड़िया सब्जेक्ट आपका मीडियम रहा होना भी चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। यानी कि कह सकते हैं इसमें साथियों हम जो उड़ीसा से है उनके लिए ये वैकेंसी है। इसमें एक बार क्लियरली मैं बता देता हूँ, passed Odia as a language subject to the final examination of class seventh या फिर उससे ऊपर आपने किया हो तो आपके पास में उड़िया लैंग्वेज होनी चाहिए। Pass test on Odia in middle school, middle English school standard conducted by the school and mass education department government of Odisha. कुल मिलाकर बात कहें तो साथियों ज़्यादातर ये वैकेंसी उड़ीसा राज्य के अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन जिन्होंने उड़ीसा उड़िया लैंग्वेज अगर बाहर राज्यों में पढ़ी है या फिर उन्होंने इंग्लिश मीडियम में पढ़ा है तो वो भी एक बार आवेदन कर सकते हैं। और पूरी पहले पूरा आपको कंफर्म करना है, उसके बाद में आपको आवेदन करना है। साथियों आपको सबसे पहले इस वैकेंसी से पूरी जानकारी मिल जाएगी। इस नोटिफिकेशन भी, ये नोटिफिकेशन भी आपको इसी वेबसाइट पर मिलेगी, वहाँ से ध्यानपूर्वक वीडियो पूरी जानकारी पढ़नी है, उसके बाद में वीडियो मतलब कि अपना आवेदन करना है। जी हाँ, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।